हेलो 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 तो आज हम शुरू करने वाले हैं, एक मिनट शायद, हाँ, तो आज हम शुरू करने वाले हैं alcohol phenol और ईथर। इसमें कुछ ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। <clears throat> हमने बहुत सारी रिएक्शंस पहले ही कर ली हैं, तो ज़्यादा कुछ पढ़ना नहीं है, बहुत आराम से हमारी चीज़ें हो जाएंगी इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे हम मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन पे आ रहे हैं। उम्मीद है कि आपको नॉमेनक्लेचर तो आता ही होगा, नॉमेनक्लेचर से कुछ खास सवाल आते भी नहीं हैं, ठीक है, क्योंकि वो आप इलेवेंथ में बहुत डिटेल में पढ़ते ही हो। बस आपको कुछ कंपाउंड्स के नाम पता होने चाहिए कि कौन सा क्या है, ठीक है बेटा। तो वो हमको मिल ही जाएगा अभी, जैसे जैसे हम चैप्टर्स आगे बढ़ेंगे, मतलब इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे तो हमको मेन मेन कंपाउंड के नाम मिल जाएंगे। सबसे पहले प्रिपरेशन ऑफ alcohol में हमारे पास alcohol are prepared by the following method, जिसमें सबसे पहला एल्कीन से इन्होंने प्रिपरेशन कराई है बाय एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन के माध्यम से। एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन में क्या होता है कि भाई एल्कीन होता है, उसमें हम <coughs> पानी डालते हैं in the presence of an acidic medium. तो यहाँ पे मार्कोवनिकॉफ रूल चलता है, मार्कोवनिकॉफ रूल के हिसाब से क्या होता है, H plus और OH माइनस आयन को हम जोड़ देते हैं। फिलहाल यहाँ पे एक चीज़ तो हमको ये ध्यान रखनी कि मैकेनिज्म क्या है। तो मैकेनिज्म इसका ये है कि सबसे पहले एल्कीन का प्रोटोनेशन होता है, सॉरी प्रोटोनेशन होता है वाटर का, तो ये एच थ्री ओ प्लस मतलब हाइड्रोनियम आयन बनता है। फिर यहाँ पे पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन जो है वो यहाँ पे ये H प्लस के पास जाते हैं और ये एच टू यहाँ से निकलता है, H यहाँ निकल जाता है, कार्बोकैटायन बनता है। कार्बोकैटायन बनने के बाद क्या होता है कि ये जो पानी है दूसरा मतलब वाटर का मॉलिक्यूल जो है इस कार्बन पे आकर के अटैक करता है और फिर डीप्रोटोनेशन के बाद alcohol बन जाता है। तो ये आपको समझ में नहीं आया, मुझे पक्की बात पता है मैकेनिज्म इसकी। तो हम मैकेनिज्म देखते हैं, इस वाली रिएक्शन को ले लेते हैं और इस वाली रिएक्शन के माध्यम से मैकेनिज्म समझने की ज़रा कोशिश करते हैं। ये बेटा मेरे पास प्रोपीन है और हमने क्या कराना है, हाइड्रेशन कराना है। हाइड्रेशन किस में कराना है, इन द एसिडिक मीडियम। तो क्या होगा, हमारे पास पानी तो होगा ही, साथ में H प्लस की प्रेजेंस में जो कि एसिड से हमको मिलेगा, क्या बन जाएगा, H three O plus, hydronium ion बनता है, पढ़ा है आपने टेंथ में, एच थ्री ओ प्लस बन जाता है, हाइड्रोनियम आयन बन जाता है। यहाँ पे क्या होगा कि ये जो है हाइड्रोनियम आयन बेसिकली ये हमारा इस तरीके से होगा कुछ, ठीक है बेटा, इस तरीके से होगा और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, <clears throat> देखना ध्यान से, एच थ्री ओ प्लस मतलब ऑक्सीजन पे पॉजिटिव है। अब ऑक्सीजन पे पॉजिटिव जो है वो बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा क्या होता है, अनस्टेबल होता है, क्योंकि oxygen being the second most electronegative element in the whole of the periodic table, तो ऑक्सीजन पॉजिटिव नहीं आ सकता। तो क्या होता है कि यहाँ पर <clears throat> ऑक्सीजन इस एच से कहता है कि ऐसा है भाई तुम निकलो, हम तुमको नहीं झेल सकते, तुम निकलो और अपने इलेक्ट्रॉन्स हमको दे दो, तो हम अपना पॉजिटिव चार्ज न्यूट्रलाइज तो करें। तो एच रोने लगता है कि मुझ पे पॉजिटिव आ जाएगा, मैं कहाँ जाऊँगा, तो इसमें पॉजिटिव आ जाएगा। तो उसका इंतजाम क्या है कि भाई यहाँ पे ये जो डबल बॉन्ड है उसमें जो पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन है वो आकर के इस पे आ गए, ठीक है, पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो इस पे आ गए। अब जब ये पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स इस पे आ गए तो यहाँ पे निगेटिव चार्ज आ गया। देखो यहाँ पर क्या आ गया, निगेटिव चार्ज आ गया। तो फाइनली जो हमारे पास हुआ वो ये हुआ कि भाई यहाँ पर कुछ इस तरीके का एल्कीन हमारा जो था उसने ये स्वरूप ले लिया है, ठीक है ना। अब क्या होगा कि ये H plus ion जो है वो यहाँ पे आकर के अटैक करेगा, यहाँ पे आकर के अटैक करेगा तो बनेगा क्या, तो यहाँ पे जब अटैक करेगा तो ये बन जाएगा बेटा, ठीक है ना, सी एच थ्री। और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ गया है ना, क्योंकि ये पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन यहाँ से उठ गए ना, तो इसने जो अपना, इस कार्बन ने अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज किया है, ये वाला इस कार्बन ने एक इलेक्ट्रॉन अपना लूज किया है, इसकी वजह से एक पॉजिटिव चार्ज इस पे आ गया, यहाँ पे भी पॉजिटिव होगा, ठीक है। अच्छा <clears throat> अब ये देखो क्या है, ये हमारा क्या बन गया, ये हमारा बेटा बन गया कार्बोकैटायन। अब क्या ये कार्बोकैटायन स्टेबल है कि नहीं है? हाँ बिल्कुल स्टेबल है। क्यों? क्योंकि ये टू डिग्री है, ठीक है, कार्बोकैटायन बन गया। अब कार्बोकैटायन बन गया, इसके बाद में हम क्या कराते हैं, पानी का अटैक कराते हैं, न्यूक्लियोफिलिक अटैक कराते हैं पानी का। तो देखो C H three C H C H three ये हमारा कार्बोकैटायन है, इसमें दूसरा पानी का मॉलिक्यूल आएगा एच टू ओ, ठीक है ना, एच ओ एच, ठीक, एच ओ एच। अब हाइड्रोजन पे पॉजिटिव ओ एच माइनस होता है, तो ये भाई कहाँ जाएगा, ओ एच माइनस जा करके यहाँ पे लग जाएगा, ओ एच माइनस जा करके क्या होगा, यहाँ पे तुम्हारा लग जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे मैंने इसको एक स्टेप में बता दिया, एनसीईआरटी में इसने दो स्टेप दिए हैं कि भाई वो ये कह रहा है कि यहाँ पे ये एच टू ओ का मॉलिक्यूल एज इट इज जा करके जुड़ गया, ठीक है ना। एनसीईआरटी क्या कह रही है, मैंने इसको एक स्टेप में बता दिया। एनसीईआरटी क्या कह रही है, एनसीईआरटी ये कह रही है, देखो ध्यान से, वो ये कह रही है कि यहाँ पर जो हमारे पास ये कार्बोकैटायन बना था, इसमें ये जो एच टू ओ का मॉलिक्यूल है एच ओ एच, ठीक है ना, ये एज इट इज यहाँ पे जाएगा और जुड़ जाएगा, ऑक्सीजन के माध्यम से लिंकेज होगी, ये ऑक्सीजन पे लोन पेयर है, देखो दो लोन पेयर है, तो ये ऑक्सीजन अपने लोन पेयर इस कार्बन को दे देगा और यहाँ पे बॉन्ड बन जाएगी। तो यहाँ पर क्या होगा, वन मिनट, हाँ, यहाँ पे क्या होने वाला है कि यहाँ पर इस तरीके से तुम्हारे पास ऑक्सीजन एच और एच ये हो गया, ऑक्सीजन में पॉजिटिव आ गया। अब अगेन ऑक्सीजन में पॉजिटिव आ गया, सारा खेल तो वहीं से शुरू हुआ था। तो यहाँ पे होता है डीप्रोटोनेशन, जो थर्ड स्टेप एनसीईआरटी बोलती है कि भाई H plus यहाँ से निकल जाता है तो ऑक्सीजन पे निगेटिव आ जाता है। तो फाइनली जो है हमारे पास ये बन गया, देखो ध्यान से, ठीक है, कुछ ज्यादा कठिन नहीं है, बस पहले आपको क्या करना है, कार्बोकैटायन बना देना है। कार्बोकैटायन बनाने के बाद H2O उस वाले कार्बन से जिस पे पॉजिटिव चार्ज है उससे जोड़ देना है। उसके बाद क्या होगा तुम्हारे पास, H2O जब जुड़ जाएगा तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इनको ये खींचेगा ऑक्सीजन और डीप्रोटोनेशन हो जाएगा और यहाँ पे अल्कोहल बन जाएगा। तो इस मैकेनिज्म में हाइड्रेशन ऑफ एल्कीन में <clears throat> हमको क्या मिलता है, कार्बोकैटायन मिलता है। तीन स्टेप में ये रिएक्शन होती है। आप अपनी एनसीईआरटी खोलिए और देखिए ध्यान से, ठीक है। मैकेनिज्म मैंने समझा दिया, मैं आगे बढ़ रहा हूँ। अब हम डिस्कस करने वाले हैं हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, ठीक है ना। अब ये जो हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन है इसमें बेटा एंटी मार्कोवनिकॉफ रूल के हिसाब से यहाँ पर एडिशन होता है। तो ध्यान रखना यहाँ पे एंटी मार्कोवनिकॉफ रूल चलता है। एंटी मार्कोवनिकॉफ रूल के हिसाब से यहाँ पर क्या होता है, एडिशन होता है। तो एंटी मार्कोवनिकॉफ रूल के हिसाब से यहाँ एडिशन होता है किसका, <coughs> वाटर का। तो ये ध्यान रखना है हमें। तो एल्कीन में ही कराते हैं, तो एक बार एनसीईआरटी देख लेते हैं क्या दिया है उसमें। तो दिख रहा होगा कि यहाँ पे ये एल्कीन है और यहाँ पे हम डायबोरेन लेते हैं। Diborane is actually B H three, nothing else, ठीक है। Diborane B H three, B H three का होल ट्वाइस हमको लेना है, ठीक है। तो basically B two H six, B two H six is diborane, इसकी ये एक यूनिट है, ठीक है। मतलब इसी का डाइमर फॉर्म डायबोरेन है। बी एच थ्री की दो यूनिट्स जब जुड़ जाती हैं तो डायबोरेन ब-, बन जाता है। क्लियर है? नहीं आया समझ? आया कि नहीं आया? ठीक है। तो ये हमारा एल्कीन है और ये हमारा क्या है, डायबोरेन है। ध्यान दो, ये अपना क्या है, डायबोरेन है। बी एच थ्री के साथ अपने को रिएक्शन करानी है। तो ध्यान देना कि ये एज आ क्या काम करेगा, इलेक्ट्रोफाइल काम करेगा, क्योंकि बोरॉन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा। इसके पास छह इलेक्ट्रॉन है, इसको दो इलेक्ट्रॉन की और जरूरत है टू फुलफिल इट्स ऑक्टेट। और यहाँ पे जो एल्कीन है ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा, ठीक है। अब अच्छा, हम बॉन्ड कहाँ बनाएँ कि जिससे कि, अ, जो पॉजिटिव चार्ज आए वो न्यूट्रलाइज हो जाए। बेसिकली सुनना ध्यान से, अगर इस बॉन्ड को ध्-, ध्यान से सुनना मेरी बात, अगर इस बॉन्ड को मैं इस कार्बन पे शिफ्ट करता हूं तो यहाँ पे निगेटिव आएगा, इस बॉन्ड को यहाँ पे शिफ्ट करता हूं यहाँ निगेटिव आएगा, इस वाले कार्बन पॉजिटिव आएगा। और यहाँ निगेटिव आने की वजह से इस कार्बन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ गई, तो बोरॉन जो है, जो कि खुद इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, ये इस वाले कार्बन से जुड़ेगा, तो यहाँ से बॉन्ड बनेगी। आ रही है बात समझ? यहाँ से बॉन्ड बनेगी और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, और ये जो पॉजिटिव चार्ज है तुम्हारा ये ज्यादा स्टेबल है क्योंकि यहाँ पे मेथाइल का प्लस आई इफेक्ट है।
ठीक है, अभी मैं फिर से समझाऊँगा। तो यहाँ पे क्या होता है कि बी एच टू यहाँ आके जुड़ जाएगा और एच जो है वो इधर चला जाएगा। अगेन फिर से एल्कीन के साथ कराएँगे तो ये जो बोरॉन है ये अगेन किसके साथ जाके जुड़ेगा, इस वाले कार्बन के साथ, इस वाले कार्बन के साथ जुड़ेगा और एक एच इसमें इस वाले कार्बन के साथ जुड़ जाएगा। तो यहाँ पे ये दो यूनिट्स मिल गई। फिर से हम कराएँगे तो यहाँ पे फिर से वही होगा कि ये वाला बोरॉन इस वाले कार्बन के साथ जाकर के जुड़ेगा और यहाँ पे हाइड्रोजन लग जाएगा। ठीक है, तो फाइनली ये मिलेगा। उसके बाद इसका एच टू ओ टू और ओ एच माइनस की प्रेजेंस में जो बॉन्ड है कार्बन और बोरॉन के बीच में ये टूटती है और यहाँ पे ओ एच आ जाता है। ठीक है, <clears throat> और यहाँ ऑर्थोबोरिक एसिड हमको एज अ बाय प्रोडक्ट मिलता है। ध्यान दो यहाँ पे एंटी मार्कोवनिकॉफ एडिशन हुआ है, जिस कार्बन पे ज्यादा नंबर ऑफ हाइड्रोजन है वहाँ क्या गया है, ओ एच माइनस गया है, तो ये एंटी मार्कोवनिकॉफ है। तो ध्यान रखना hydroboration oxidation is anti Markovnikov. फिर से अब मैं इसको समझा रहा हूं, ध्यान से समझना ताकि आपको रटनी ना पड़े, रिएक्शन आपको समझ में आ जाए। देखो ध्यान से, मैं ऐसे बना दूं, कोई दिक्कत तो नहीं, इस तरीके से बना दूं? हाँ वो इंक लग गई है मेरे हाथ में आज, तो देखो इस तरीके से आज बना दें हम, कोई दिक्कत नहीं। बोलो बनाऊं? चलो अच्छा ठीक है, तुम्हारे लिए हम ऐसे ही बना देते हैं। देखो C S three C H double bond C H two, यही तो है यार। अब इसमें देखो मैंने डायबोरेन डाला, ठीक है ना, बी एच थ्री, ठीक बेटा। अब इस कार्बन पे मैं इस डबल बॉन्ड को लेके आता हूं, तो हमारे पास क्या होगा, ये बनेगा C S three C H positive और यहाँ पे सी एच टू नेगेटिव। अब इस कार्बन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ गई, बोरॉन को क्या चाहिए, बोरॉन का ऑक्टेट जो है पूरा नहीं है, तुम खुद देख लो, यहाँ पे बी एच थ्री है, तो बी एच थ्री का मतलब एक दो तीन चार पाँच छः, छः ही इलेक्ट्रॉन्स हो रहे हैं, है ना, और इसको आठ चाहिए अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए, और यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो बोरॉन क्या करेगा कि ये इस वाले कार्बन के साथ बॉन्ड बना लेगा। ध्यान दो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा कुछ इस तरीके से C H three C H C H two B H H और ये एच, ठीक है बेटा। इस वाले कार्बन पे क्या है, पॉजिटिव है, ठीक है, इस वाले कार्बन पे क्या है, पॉजिटिव है। अब ध्यान दो कि होगा क्या, अब क्या होगा कि यहाँ से ये एक हाइड्रोजन जो है, यहाँ से ये एक हाइड्रोजन जो है अपने इलेक्ट्रॉन्स को लेता है इस तरीके से, अपने इलेक्ट्रॉन्स को लेगा और इसकी सहायता करने के लिए पहुँच जाएगा। तो यहाँ से ये बॉन्ड टूटेगी और हाइड्रोजन की बॉन्ड इससे बन जाएगी, तो बनेगा क्या, C S three C H two C H two B H two. देखो वही एनसीईआरटी में लिखा है, लेकिन उन्होंने समझाया नहीं है, इन्होंने समझाया नहीं, इसलिए टीचर की आवश्यकता होती है कि तुम्हें रिएक्शंस वो रटा दे। ठीक है, ये बन गया। इसके बाद फिर से हमने दूसरा मॉलिक्यूल लिया एल्कीन का, तो एल्कीन का जब हम दूसरा मॉलिक्यूल लेंगे तो बेटा क्या होगा, C S three C H double bond C H two, again इस बॉन्ड को उठा के इस पे लेके आएँगे तो सी एस थ्री, एक मिनट, हाँ, C S three C H, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब क्या होगा कि ये जो है बोरॉन अगेन क्या करेगा, क्योंकि अगेन इसका ऑक्टेट क्या हो गया, इनकम्प्लीट हो गया ना, दो हाइड्रोजन और एक ये बॉन्ड, तो कितने इलेक्ट्रॉन्स हुए टोटल, छह, तो अगेन ये प्यासा हो गया, तो अगेन ये क्या करेगा, इसके साथ बॉन्ड बना लेगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बनेगा फाइनली, ये बनेगा देखो C S three C H two C H two B H H, और यहाँ पे ये इसके साथ C H two C H and then there will be C H three. Clear बात नहीं आया समझ, बिल्कुल भी नहीं आया। <clears throat> अब क्या होगा, यहाँ पे इस कार्बन में पॉजिटिव आएगा, क्योंकि जब हम इलेक्ट्रॉन को इधर शिफ्ट करेंगे तो इस पे तो नेगेटिव आ गया, इस पे तो पॉजिटिव आएगा ना, इस वाले कार्बन में पॉजिटिव आएगा। इस पॉजिटिव चार्ज की हेल्प करने के लिए क्या होगा कि ये हाइड्रोजन यहाँ से निकलेगा, तो अगेन ये यहाँ जाएगा, तो यहाँ पे जो हमारे पास बनेगा फाइनली वो ये बनेगा, देखो C H three C H two C H two B H C H two C H C H three और ये भी सी एच टू, ठीक है ना। ये वाला हाइड्रोजन जो यहाँ था वो यहाँ आ गया। तो देखो ये बना हमारे पास कि नहीं बना, ऐसी दो यूनिट्स हैं, देखो ऐसी दो यूनिट्स मिल गई हमको और बी एच है, तो देखो क्या मिला हम-, हमको, ये मिल गया कि नहीं मिल गया। अगेन फिर इसकी रिएक्शन हम एल्कीन के साथ कराएँगे तो फाइनली हमको ये मिलेगा, देखो कैसे मिलेगा। फिर जब हम इसकी रिएक्शन एल्कीन के साथ कराएँगे तो हमारे पास ये है, देखो सी एच थ्री, एक मिनट बेटा, C H three C H two, ठीक है बेटा, सी एच टू का होल ट्वाइस बी एच, यही तो बना था। अब इसकी अगेन हमने रिएक्शन किसके साथ कराई है, एल्कीन के साथ, तो फिर से वही होगा C S three C H double bond C H two. अब ये इलेक्ट्रॉन इस पे जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव आएगा। क्या होगा कि ये जब इलेक्ट्रॉन्स इस पे पहुँच जाएँगे, कूद जाएँगे, इस पर आ जाएँगे बेटा, यहाँ पे इस पे आ गए और यहाँ पे पॉजिटिव आ गया, तो अगेन ये बोरॉन क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है इसके साथ बॉन्ड बना लेंगे, तो हमारे पास कुछ इस तरीके से बना C H two C H two का whole twice B H C H two C H and then there is C H three. ठीक है, ठीक है, आ गया समझ? नहीं आया? अच्छा, अगर ये चीज तुम्हारी समझ में आ गई है बेटा तो अब देखो ध्यान से, <clears throat> अब देखो ध्यान से, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज था, इस पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करने के लिए अगेन ये बॉन्ड टूटेगी, हाइड्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन्स को लेगा, हाइड्राइड के फॉर्म में यहाँ चिपक जाएगा। तो अगेन हमारे पास जो आया वो ये आया C S three C H two C H two का whole twice B C H two C H and then there is C H three. तो यहाँ पे अगर हमको देखा जाए तो यहाँ पे हमको ऐसी कितनी यूनिट्स मिल गई, तीन यूनिट्स मिल गई, दो ये और एक ये। तो फाइनली जो हमारे पास बना वो ये बना। देखो ये बेटा मैं बहुत आसानी समझाने की कोशिश करूँ, नहीं मैकेनिज्म बहुत ज़्यादा कठिन है इसकी। तो ये तीन और ये यहाँ पे। अब इसके बाद क्या होगा, जैसे ही हम एच टू ओ टू और ओ एच माइनस की प्रेजेंस रखेंगे तो ये जो कार्बन बोरॉन की बॉन्ड है टूटेगी और जहाँ बोरॉन लगा था वहीं आकर के ओ एच लग जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ ortho B O H three, ठीक है ना, H three B O three कहते हैं इसको, that is orthoboric acid, class eleventh N C R T. तो ऑर्थोबोरिक एसिड यहाँ हमको मिल जाएगा। अब ओ एच कहाँ पे लगा, ओ एच वहाँ पे लगा जहाँ हाइड्रोजन की संख्या ज्यादा थी, तो इसलिए एंटी मार्कोवनिकॉफ रूल है, ठीक है बेटा। अब हम कार्बोनाइल कंपाउंड्स पहले ही पढ़ चुके हैं, तो कार्बोनाइल कंपाउंड्स का जो रिडक्शन होता है, क्योंकि अल्कोहल्स का ऑक्सीडेशन कराते हैं तो वो एसिड्स हमको मिलते हैं, उल्टा करा देंगे तो कार्बोनाइल कंपाउंड्स मिल जाएँगे, है ना। तो अब देखो जैसे ये एल्डिहाइड है, हाइड्रोजन इसमें डाला in the presence of palladium. अब फिर से मैं रिमाइंड करा देता हूं जिनको याद नहीं है, जो मक्कार बच्चे हैं, देखो ध्यान से, यहाँ पर R C double bond O H, ठीक है ना, R C double bond O H. अब तुमको क्या करना है, तुमको कुछ भी नहीं करना है, अब तुमको एच टू मतलब दो हाइड्रोजन है, एक एच तुमको क्या करना है, देखो इस बॉन्ड को उठा के इधर ले जाओ, ठीक है, इस बॉन्ड को उठा के इधर ले जाओ, एक एच प्लस निकालो इसमें से, एक एच माइनस निकालो इसमें से, भाई एक एच प्लस लो, एक एच माइनस लो, एच प्लस और एच माइनस। अब क्या होगा कि यहाँ पे ओ माइनस और ये एच, अब ओ माइनस पे कौन जाएगा, एच प्लस जाएगा तो ये यहाँ, और कार्बन पे पॉजिटिव आ गया है तो एच माइनस जाएगा तो ये यहाँ, क्या बन गया, R C H two O H alcohol बन गया, ठीक है। मक्कार बच्चे हैं उनको फिर से मैं याद दिला रहा हूँ, हाइड्रोजन की प्रेजेंस होती है in the presence of palladium हो गया, निकल हो गया, प्लेटिनम हो गया, ठीक है, ध्यान रखना। कैसे रिडक्शन कराना है समझ में आ गया, एक एच प्लस निकालो, एक एच माइनस निकालो।
ये पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स को ऊपर शिफ्ट करो, इसमें माइनस चार्ज, इस पे पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज जहाँ पे है वहाँ पे हाइड्रोजन को चिपका दो, नेगेटिव चार्ज जहाँ पे है वहाँ पर ऑक्सी एच प्लस को चिपका दो, ठीक है ना। चलो बहुत अच्छी बात है। इसके बाद में बेटा अब हम बात कर रहे हैं कीटोन की, तो कीटोन में भी सेम ही काम चलेगा। याद रखो कि हमने जब ऑक्सीडेशन करा करके बनाया था <clears throat> alcohol, तो अल्कोहल में हमारा जो एल्डिहाइड था वो प्राइमरी अल्कोहल दे रहा था और कीटोन हमको सेकेंडरी अल्कोहल दे रहा था। याद आ रही? सी आर ओ थ्री की प्रेजेंस रखी थी और प्राइमरी अल्कोहल जब बनाना था तो पीसीसी की प्रेजेंस रखी थी, पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, वही चीज है। Reduction of carboxylic acid and ester, मैंने तुमको बेटा कितनी बार समझाया है कि रिडक्शन कैसे कराएँगे। अब रिडक्शन कैसे कराएँगे in the presence of acid या ईस्टर, तो हमको रिडक्शन कराने का एक ही मैकेनिज्म आता है, ठीक है ना। और वो कैसे हम कराते हैं एसिड और ईस्टर के केस में, एसिड्स और ईस्टर के केस में हम कैसे कराते हैं। जैसे मान लो हमारे पास ये एसिड है, ये अपने पास एसिड है, R C double bond O O H. अब लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले लिया, ठीक है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले लिया। तो जब हमने लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले लिया, क्योंकि बेटा एक बात ध्यान रखना कि ये सोडियम बोरोहाइड्राइड की बस की बात नहीं है कि एसिड और एसिड डेरिवेटिव्स को रिड्यूस कर पाए, तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले लिया। और lithium aluminium hydride H minus देगा भैया, तो यहाँ से ये बॉन्ड उठेगी, यहाँ पे पॉजिटिव आएगा, यहाँ पे निगेटिव आएगा, H minus यहाँ पे जाकर के जुड़ेगा, तो यहाँ पे बेटा कुछ इस तरीके से हमारे पास हो जाएगा, यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमारे पास हो जाएगा। फिर ये इलेक्ट्रॉन्स उठ करके नीचे आएँगे, ये इलेक्ट्रॉन्स उठ करके नीचे आएँगे और यहाँ पे ये इधर चला जाएगा, तो यहाँ पर हमारे पास R C double bond O H, देखो एल्डिहाइड मिल गया। एक स्टेप हम पीछे गए, फिर से हम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ रिएक्ट कराएँगे और H minus hydride ion आएगा और ये ऊपर जाएगा, तो यहाँ पे R C O minus H, ठीक है, इस पर हमारे पास पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और हाइड्राइड आयन यहाँ पर जाकर के अटैक करेगा। तो हाइड्राइड आयन जब यहाँ पर जाकर के अटैक करेगा तो यहाँ पे हमारे पास, हमारे पास कुछ इस तरीके का अल्कोहल हमें मिल जाएगा, ठीक है ना। समझ में आ गई बात, समझ में आ गई बात, क्योंकि किसी ना किसी मीडियम में चलेगी ना ये रिएक्शन। देखो जैसे लिखा हुआ है lithium aluminium hydride in the presence of water, है ना, तो वहाँ पे हमसे हमको H plus मिल जाएगा जो कि ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाएगा, अल्कोहल हमें मिल जाएगा, <clears throat> ठीक है। इसके बाद में देखो बेटा ध्यान से, नीचे वाली जो रिएक्शन है वो एस्टेरिफिकेशन है। एस्टेरिफिकेशन भी हम डिस्कस कर चुके हैं बहुत कायदे से, उसकी मैकेनिज्म भी देखी थी कि एसिड प्लस अल्कोहल जो है हमको ईस्टर दे रहा है in the presence of acidic medium. Ester का भी हम रिडक्शन करा सकते हैं, है ना, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से कराएँ चाहे हाइड्रोजन और दूसरे कैटलिस्ट से कराएँ। तो यहाँ पे हम इसका अगर रिडक्शन कराते हैं तो क्या होगा, देखो अगर हम इसका रिडक्शन कराते हैं ठीक है, तो क्या होगा, तो देखो ईस्टर अगर हमने लिया तो ईस्टर में हमारे पास कुछ इस तरीके का होगा, ओ आर डैश। ईस्टर हमारे पास कुछ इस तरीके का होगा, किसी को कोई संदेह नहीं। अब लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड अगर हम लेते हैं या कोई भी हाइड्रोजन हम लेते हैं या कुछ भी लेते हैं, तो यहाँ पे ओ माइनस, यहाँ पे प्लस, हाइड्राइड आयन जाकर के कहाँ जुड़ेगा, यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा। अब ये ऑक्सीजन जब अपने इलेक्ट्रॉन्स को नीचे भेजेगा तो ये जो है यहाँ से, ये जो है यहाँ से निकल जाएगा बेटा। तो R C double bond O H aldehyde बन गया। अगेन हम रिडक्शन कराएँगे तो फिर क्या होगा, यहाँ पे ओ माइनस, यहाँ पे एच, तो यहाँ पर क्या होगा कि एच आकर के जुड़ेगा और किसी ना किसी मीडियम में हो रही होगी रिएक्शन, वहाँ से हमको एच प्लस मिल जाएगा, तो हमको अल्कोहल देखो मिल गया, R C H two O H, ये हमको बेटा अल्कोहल मिल गया। और यहाँ से जो ओ आर डैश, ये चीज जो निकली, ये जो चीज निकली यहाँ से, यहाँ इसको भी क्या होगा, इसको भी क्या होगा, H plus ion मिल जाएगा। जिस मीडियम में हम रिएक्शन करा रहे हैं उस मीडियम या तो पानी होगा या एसिड होगा, तो वहाँ से H plus हमको मिल जाएगा और यहाँ पे ये भी अल्कोहल हमको मिल जाएगा। तो दो अल्कोहल हमें मिल गए, R C H two O H plus R dash O H, ठीक है ना, यही एनसीईआरटी कह रही है। अब बेटा तुम्हारी समझ में तो आया नहीं है, समझ में नहीं आया है तो देखो ध्यान से, ध्यान से देखो, <clears throat> कहाँ लिखूं मैं, अब सारे पन्ने भर गए। C H three C double bond O O C two H five, जरा इसका रिडक्शन कराइए। तो बेटा एक तो यहाँ से ये चीज पूरी निकलेगी, यहाँ से ये जो चीज पूरी निकलेगी ये ऐसी होगी, इसको H plus ion मिल जाएगा, तो यहाँ पे ये, और यहाँ से जब इसका हम रिडक्शन कराएँगे तो दो कार्बन के कॉरस्पॉन्डिंग हमको अल्कोहल मिल जाएगा, तो सी एच थ्री और C H two O H, ठीक है। इस तरीके से हमको दोनों जो अल्कोहल मिले वो एथाइल अल्कोहल मिले। तो ये हमको ध्यान रखना है, कुछ ज्यादा इसमें पूछा नहीं जाता है, ठीक है। चलो फ्रॉम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, अब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से अपने को रिएक्शन करानी है अगर, तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में अपने को क्या देखना है, ध्यान से देखो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में क्या देखना है। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में हमारे पास कार्बोनाइल कार्बन होता है, ठीक है ना, और आर एम जी एक्स है, तो इसमें जो ये पॉजिटिव पार्ट है एम जी एक्स वाला और ये जो आर वाला पार्ट है वो निगेटिव पार्ट है। फर्दर हम इसकी हाइड्रोलिसिस करा देते हैं, ये एडक्ट बनता है, एडिशन प्रोडक्ट मतलब एडक्ट, उसके बाद हाइड्रोलिसिस करा देते हैं तो H plus और ओ एच माइनस, ठीक है ना। अब H plus कहाँ जाएगा, जहाँ निगेटिव उसको दिखेगा तो वो इधर चला जाता है, और ओ एच माइनस किधर जाएगा, वो कार्बन से चला जाता है, कार्बन के पास। तो ये हम बेटा पढ़ चुके हैं, तो फाइनली हमारे पास ये और ये बन जाता है, ठीक है। तो ये हम पढ़ चुके हैं एल्डिहाइड कीटोन्स में। तो हमारे पास जो फॉर्मल्डिहाइड है, formaldehyde in the presence of Grignard reagent हमको क्या देगा, प्राइमरी अल्कोहल देगा। एल्डिहाइड कोई भी अलग, प्राइमरी एल्डिहाइड कोई भी अलग होगा एक्सेप्ट फॉर्मल्डिहाइड, वो हमको क्या देगा? सेकेंडरी अल्कोहल देगा। और कीटोन हमको टर्शरी अल्कोहल देगा on reaction with Grignard reagent. ये सारी रिएक्शन बेटा मैंने करके बताई, आप एल्डिहाइड कीटोन्स में जाकर के देख लेना, ठीक है। You will notice that the reaction produces a primary alcohol with methanal, secondary alcohol with other aldehyde and tertiary alcohol with ketones. अब बेटा हमारे पास आता है प्रिपरेशन ऑफ फिनोल। तो फिनोल की प्रिपरेशन हम कैसे कराते हैं? फिनोल को पहले कार्बोक्सिलिक सॉरी कार्बोलिक एसिड कहा जाता था, ठीक है। तो फिनोल की प्रिपरेशन हम कैसे कराएँगे, ये सारी रिएक्शंस काफी इंपॉर्टेंट हैं, आपको ध्यान रखनी। तो सबसे पहले बेटा क्लोरोबेंजीन से, क्लोरोबेंजीन का हमने देख लिया है, है ना, डाउस प्रोसेस कहते हैं, 623 केल्विन 300 एटीएम पे सोडियम फेनॉक्साइड बनेगा, HCl की प्रेजेंस में फेनॉल बन जाएगा। यहाँ पे हमारे पास बेंजीन है, बेंजीन को ओलियम में डाला। ओलियम क्या होता है बेटा? तो ओलियम जो है बेटा कुछ नहीं होता है, ओलियम हमारे पास क्या है, ओलियम क्या है हमारे पास होता है SO2 plus H2SO3, ठीक है। तो ओलियम हमारे पास ये होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि बेंजीन सल्फोनिक एसिड बनता है और जब हम इसको NaOH और H plus के साथ ट्रीट करते हैं तो फिनोल बन जाता है। ध्यान दो फिर से मैं जो कह रहा हूं, ध्यान दो। ओलियम क्या है? ओलियम कुछ नहीं है, या तो आपसे ये कह देगा फ्यूमिंग H2SO4 या बोल देगा कि ओलियम, ठीक है ना। तो sulphur dioxide plus H2SO3 क्या दे देगा? बेंजीन सल्फोनिक एसिड देता है, in the presence of NaOH and H plus phenol मिल जाता है। तो ध्यान रखना, तुमको बेंजीन देगा और बेंजीन से बोलेगा कि फिनोल बनाओ। अब बच्चे समझ नहीं पाते कैसे बनाए, बहुत लंबा चौड़ा रिएक्शन, सीधी सीधी यही रिएक्शन है। ओलियम में डालो, बेंजीन सल्फोनिक एसिड मिलेगा, NaOH H plus की प्रेजेंस में फेनॉल मिल जाएगा। याद? From diazonium salts, diazonium salts में हमारे पास एनिलीन, एनिलीन का हमने इसको डाला, NaNO2 plus HCl की प्रेजेंस में, तो बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड मिलता है। ये बेटा अमीन्स में और अच्छे से हम पढ़ते हैं। पानी की प्रेजेंस में पकड़ के वार्म कर दिया तो यहाँ पे phenol plus nitrogen plus HCl, देखो N2 nitrogen हो गया, HCl और फेनॉल, ये मिल जाता है अपने को, <clears throat> ठीक है। तो बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट हमको मिलता है जब हम एनिलीन को, एनिलीन को NaNO2 plus HCl की प्रेजेंस में रखते हैं तो बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट मिलता है। पानी और वार्म कर देते हैं तो फेनॉल, नाइट्रोजन और HCl मिल जाता है। फ्रॉम क्यूमीन की अगर हम बात करें तो phenol is manufactured from the hydrocarbon cumene, और ये सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ये पक्का पूछी जाती है, एज इट इज आती है। Cumene is basically isopropyl benzene, ये ध्यान रखना है।
बेंजीन के ऊपर ये आइसोप्रोपाइल ग्रुप मैंने जोड़ दिया। ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन जैसे ही डाला तो कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में दो ऑक्सीजन आ गए। ये क्यूमीन हाइड्रोपेरोक्साइड कहा जाता है। अब हाइड्रोलिसिस करा दी, तो जैसे ही बेटा हम हाइड्रोलिसिस कराएँगे तो ये OH जो है वो इस phenol की रिंग पर चिपका रह जाएगा, बेंजीन रिंग पर चिपका रह जाएगा और बाकी सारी चीजें बाहर निकल जाएँगी, तो ये एसीटोन बन जाएगा। तो फिर से देख लो ध्यान से, यहाँ पे सबसे पहले cumene that is isopropyl benzene था, ऑक्सीजन रखी तो ऑक्सीजन में क्या हुआ कि ये दो ऑक्सीजन के जो एटम्स थे कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में आ गए। उसके बाद इसको क्या कहा हमने, क्यूमीन हाइड्रोपेरोक्साइड, फिर हाइड्रोलिसिस करा दी। हाइड्रोलिसिस कराने से जो OH है वो बेंजीन पे चिपका रह गया, बाकी सारी चीजें अलग हो गई, तो यहाँ एसीटोन बन गया एज अ बाय प्रोडक्ट। तो ये ध्यान रखना है, क्यूमीन से भी हमने रिएक्शन देख लिया। तो फाइनली हमने मेथड्स ऑफ preparation alcohol और phenol दोनों के देख लिए। फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज पे अब हम अगले लेक्चर में आएँगे। तब तक के लिए इसको फिर से रिवाइज करो और इससे काफ़ी सारी आपके कन्वर्जन्स देखने को मिलेंगी। जैसे, जैसे कि आपसे कह देगा कि बेंजीन से आपको क्या बनाना है, phenol बनाना है, या फिर वो कह देगा कि phenol से आप वापस से phenol से आप बेंजीन बनाइए। तो phenol से बेंजीन बनाने का तरीका आगे आप पढ़ोगे कि जिंक डस्ट डाल दो। उसके बाद वो कहेगा कि फिर से phenol बनाइए। अब बेंजीन बन गया तो कैसे आप phenol बनाओगे, है ना, फ्रॉम बेंजीन सल्फोनिक एसिड, है ना। तो या तो इस तरीके से वो कह देगा, ठीक है। तो इस ये सारी कन्वर्जन्स आपको याद हो जाएँगी जब आप सारे चैप्टर्स अच्छे से कर लोगे। तो सारी रिएक्शंस आपको अगर कंठस्थ होंगी, कन्वर्जन्स आप बहुत आसानी से कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।